Hello civil and planning engineers, इस वीडियो में मैं आपको ऐसा Gantt chart बनाने सिखाऊँगा। होप कि इस वीडियो के बाद आप भी एक ऐसा Gantt chart बना पाएँगे। तो सबसे पहले हम एक नया google sheet क्रिएट कर लेंगे। तो आइए पहले शीट क्रिएट करते हैं। इस शीट में हम आ, सबसे पहले शीट का नाम दे देंगे। तो चलो मैं लिखता हूँ Gantt chart by civil engineer DK. आप अपने प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पे लिख सकते हो। फिर Gantt chart के अंदर आएगा टास्क नेम कि क्या काम करोगे वो डिटेल आ जाएगा। उसके बाद आ जाएगा स्टार्ट डेट, उसके बाद नंबर ऑफ डेज कि वो काम कितने दिन चलेगा वह हम इंटर करेंगे। तो इस कॉलम का फॉर्मेट चेंज कर लेना है, इसको डेट फॉर्मेट में चेंज कर लेना है। तो अभी के लिए मैंने ये टास्क नेम एक अलग सीट पे लिख के रखा है, कॉपी कर रखा है ताकि वीडियो लंबा ना जाए, तो मैं वहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। आप अपने केस में एक एक करके एंटर कर लेना। तो आइए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे हमने यहाँ मैं मैंने पहले से ही टास्क और सारी चीज़ें एंटर कर रखी थी, उसको मैंने अपना कॉपी करके इस सीट के अंदर पेस्ट कर लिया है। आप एक एक करके सारा एंट्री डाल सकते हो अपने प्रोजेक्ट के टास्क के हिसाब से। तो जब अब टास्क हमने डाल दिया है तो अब देखेंगे, एक मिनट नेम चेंज कर लेता हूँ मैं, Gantt chart by civil engineer DK. हाँ, तो अभी तक हमने टास्क नेम पूरा डाल दिया है, स्टार्ट डेट डाल दिया है और उसके बाद नंबर ऑफ डेज डाल दिया है। उसके बाद आपको ये पूरे सेल्स को सेलेक्ट कर लेना है यहाँ तक, और फिर हम आएँगे इंसर्ट के अंदर। इंसर्ट के अंदर आएँगे तो यहाँ पे चार्ट का ऑप्शन है, चार्ट पे क्लिक कर देना है। को चार्ट टाइप चेंज कर लेना है, चार्ट टाइप कॉलम चार्ट में क्लिक करो, चार्ट टाइप में जाके कॉलम चार्ट में क्लिक करना और यहाँ पे आके आप जो बार चार्ट्स हैं इसमें से सेकेंड बार है स्टैक्ड बार चार्ट, ये सिलेक्ट कर लेना है अपने को। उसके बाद हमने अब स्टैक्ड बार चार्ट सेलेक्ट कर लिया। आप देखोगे तो अब हमारे स्क्रीन पे टास्क नेम आ गया है और उसके अगेंस्ट अलग-अलग बार्स आ गए हैं। तो अब इसमें हमें बेसिक एडजस्ट लगाने पड़ेंगे। तो सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे एक्टिविटी नेम तो आ चुका है, क्या टास्क है वर्टिकल लेयर में आ चुका है, पर यहाँ पे अपना डेट आना चाहिए था, पर वो नहीं है, वो कोई सीरियल नंबर अभी आ रहा है one thousand, ten thousand, two thousand. तो यहाँ पे हमें पहले डेट डालना है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इसका पहले इस पर डबल है। आप जैसे ही डबल क्लिक करोगे ये टेबल खुल जाएगा कस्टमाइज एडिटर। तो यहाँ पे आना है आपको, यहाँ पे नंबर फॉर्मेट चेंज करके डेट एंड टाइम कर लेना है। तो यहाँ पे अलग अलग फॉर्मेट होते हैं, इसमें से आप कोई सा भी फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेते हो। चलो मैं ये सेलेक्ट कर रहा हूँ और करके अप्लाई। तो अब आप देखोगे तो अब यहाँ पे डेट्स आ गए, इधर टास्क आ गए। अगेन आप डेट में देखोगे तो डेट तो कुछ और ही है, जो हमने लिखा है उससे टोटली अलग है। जैसे हमने साइट लेआउट के लिए लिखा है ट्वेंटी थर्ड फरवरी 2024, पर यहाँ पे डेट्स हैं अपने सारे 1899, 1927, काफ़ी पुराने डेट्स हैं, तो इसे हमें चेंज कर लेना है। तो ये चेंज करने के लिए क्या करना है, हमें करते हैं जो भी अपना पहला इसको इस फॉर्मेट में लिख लेते हैं। तो एंट्री करते हैं टू फरवरी 2024, मैंने ये डेट डाल दिया जो अपना पहला स्टार्ट डेट है। अब इस पर क्लिक करना और इसका फॉर्मेट चेंज कर देंगे। इसको आके नंबर्स पे आके ऑटोमेटिक फॉर्मेट में ले लेंगे तो एक सीरियल नंबर बन जाता है। अब हम आएंगे, सीरियल नंबर को कॉपी कर लेना और फिर ये डेट्स वाले कॉलम में आ जाना। क्लिक नहीं हुआ, हाँ आ जाना। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो कस्टमाइज के अंदर देखना हॉरिजॉन्टल एक्सिस और उसके अंदर ये मिनिमम का मिनिमम वैल्यू का जो सेल है यहाँ पे वो पेस्ट कर देना है। हाँ, वो पेस्ट करते ही देखो आपका चार्ट बन गया है। तो वो वैल्यू डालने के बाद अब हमारा चार्ट कुछ ऐसा दिख रहा है, राइट। तो यहाँ पे दो एलिमेंट्स हैं, एक तो स्टार्ट डेट है, ब्लू कॉलम्स में जो भी दिख रहे हैं वो स्टार्ट डेट है, और ऑरेंज कलर या रेड कलर में जो दिख रहा है ये अपना नंबर ऑफ डेज है। तो एक काम करते हैं, जैसा मैं दिखाया था आपको Gantt chart, अभी तो वैसा नहीं बना, तो इस पे एडिट्स लगाते हैं कुछ कुछ, आ, उसके बाद वैसा ही Gantt chart आप बना पाओगे। तो चलो नेक्स्ट आइटम है कि ये जो आपका ब्लू सेल है, राइट, ये ये ब्लू लाइंस दिख रहे हैं, इस पे ऊपर वाले पे क्लिक करो तो देखो सारे सेलेक्ट हो गए हैं ब्लू, राइट। पे जाके क्या करना है, सीरीज खुलेगा, आप उस पर डबल क्लिक करोगे, पहले तो सारा सेलेक्ट होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई एक सेल सेलेक्ट हो। तो सेलेक्ट होने के बाद ये सीरीज के अंदर खुलेगा और इसमें जो ये सेक्शन है फिल ऑपेसिटी, इस पर क्लिक करके आपको जीरो परसेंट कर देना है। अब देखो आपका सारा वो खत्म हो गया, जो भी ब्लू कलर्स लाइन थी अब वो इनविजिबल हो गया क्योंकि हमने उसका ऑपेसिटी कम कर दिया है। अगेन यार एक चीज दिख रहा है, ये ग्रिड लाइंस, ये इसे हटाना है अब हमें। ये लाइंस जो दिख रहा है ना, इस पे क्लिक करो, यहाँ पे देखो मेजर ग्रिड लाइंस पे जो टिक मार्क लगा हुआ इसे अनचेक कर दो, वो भी खत्म हो गया। अब अपना व्यू चेंज हो गया है।
इसके बाद अपने को क्या करना है, हाँ अभी आप देखोगे तो अपने को टास्क नेम मालूम चल रहा है, क्या क्या हम काम करेंगे, नीचे डेट मालूम चल रहा है, पर अब ये नहीं मालूम चल रहा है कि ये टास्क कब स्टार्ट हो रहा है, कितने दिन का है। तो अब हम नेक्स्ट ये एंट्री करेंगे। तो ये एंट्री करने के लिए सिंपली यहाँ पे जो हमने ब्लू लाइन हटाया था वो सेलेक्ट करना है। आप डबल क्लिक करोगे कहीं पे भी तो ये सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ पे आके डेटा लेबल्स ऑन कर देना है, ठीक है। डेटा लेबल ऑन करते ही ये देखो अब डेट आ गया टू ट्वेंटी थर्ड ट्वेंटी फोर, जो हमने पहला स्टार्ट डेट लिया है साइट लेआउट के लिए, सेम डेट आ गया है। अब इसमें थोड़ा सा एडिट कर लेते हैं क्योंकि ये पढ़ने में अलग ही दिख रहा है। तो एक काम करते हैं, इस पर डबल क्लिक करके इसका फॉर्मेट चेंज कर, डेट एंड टाइम लेंगे, ये ले लेते हैं और इसमें से ईयर डिलीट कर देते हैं क्योंकि वो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। तो अब देखो अब आपका डेट आ गया twenty third February, twenty ninth February, जो भी आपका स्टार्ट डेट है वो आ जा रहा है मंथ के एवरी अब हम देखते हैं कि कितने डेज का टास्क है, तो इस पर क्लिक कर लेंगे। ये करने के लिए यहाँ पे भी आओगे तो आप डेज का खुल जाएगा, सीरीज के अंदर ही डेज है और ये स्टार्ट डेट है, आप यहाँ से भी चेंज कर सकते थे। तो मैंने अभी डेज सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आके डेटा लेबल मार्क कर देना है। यहाँ पे आप चाहो तो आपका जैसा भी चॉइस है आप ये एडजस्टमेंट चेंज कर सकते हो। अभी हमारा टेक्स्ट लाइन के एंड पे है, वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। पोजीशन में आओ, सेंटर कर लो, चाहो इनसाइड एंड कर लो या फिर इनसाइड बेस कर सकते हो। मैंने इनसाइड एंड कर रखा है क्योंकि पढ़ने में इजी होगा, राइट। अगर आपको कलर भी चेंज करना है तो इसको कुछ ऐसा कलर कर लेते हैं। हाँ, तो अब आप देखो कि हमारा लगभग लगभग Gantt chart रेडी हो गया है। इस पर थोड़ा सा कुछ एडिट वेडिट कर लेंगे तो विजिबिलिटी भी बढ़ जाएगा। यार सबसे पहले ना हम बैकग्राउंड कलर चेंज कर लेते हैं ताकि और क्लियर दिखे। तो इसके लिए कस्टमाइज में आना है अपने को, आओगे तो चार्ट स्टाइल करके जो कॉलम है यहाँ पे आएंगे। चार्ट स्टाइल में आते ही सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है बैकग्राउंड कलर, तो कोई सा भी डार्क कलर ले लेते हैं ताकि विजिबिलिटी बेटर हो जाएगी। हाँ, और इसको थोड़ा थ्री डी व्यू कर देते हैं। तो अब देखो अब अपना व्यू चेंज हो चुका है। अगेन सेम फॉर्मेट यहाँ पे भी चेंज कर लेते हैं, ईयर हटा देते हैं क्योंकि ये लेंदी हो जा रहा है। Date and time, then select this one, then delete the year format. तो अभी आ गया, ये भी चेंज हो गया अपना। और जब हम चार्ट का स्टाइल सेट करेंगे तो उसमें कुछ कुछ और चीज़ें आती है, टाइटल आएगी। तो मान लो आपका बिल्डिंग प्रोजेक्ट है तो आप लिख लेना maybe factory project, building project, जो भी है आप अपना प्रोजेक्ट का नाम लिख लेना। मैं लिख रहा लिख रहा हूँ अभी Gantt chart by civil engineer DK। Self promotion तो बनता है थोड़ा।
अदरवाइज आप लोग याद कैसे रखोगे। हाँ, यहाँ पे सेंटर अलाइन कर लो, टेक्स्ट को चाहो तो बोल्ड कर लो, कलर दिख नहीं रहा है यार तो टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर लेते हैं। यहाँ से टाइटल टेक्स्ट कलर सेलेक्ट करके ये चेंज कर सकते हैं। हाँ, येलो सही दिख रहा है और ये मेरा ब्रांड कलर भी है। तो थोड़ा साइज बढ़ा लेते हैं फॉन्ट का, इसको 60, सॉरी कम कर दिया मैंने, इसको 22 कर देते हैं, 24 कर दिया मैंने, अब बेटर है। ठीक है, अब बोल्ड भी कर देते हैं ताकि अच्छे से पढ़ पाएंगे। सेम इसको भी बोल्ड कर देते हैं हम एज ए टेक्स्ट। ठीक है, आप चाहो तो और कुछ कुछ एडिट है, आप इसमें जितना देखोगे उतना समझ आएगा। अलग अलग चीज़ें एडिट की जा सकती है, बॉर्डर कलर डाल सकते हो। ओ, मैंने एक बॉर्डर कलर डाल दिया। उसके बाद अपनी ये डेट, अच्छा डेट बार करनी है, ये डेट में thickness, okay, position auto है, इसको inside end, inside base, sorry हाँ इनसाइड एंड किया, अब बाहर आ गया। इसको बोल्ड कर देता हूँ यार ताकि अच्छे से दिखे। आप चाहो तो इसका टेक्स्ट कलर चेंज कर देते हैं। हम्म, बहुत हद तक अपना Gantt chart बन के रेडी है। तो इसको आप जितना ऐसे बड़ा करोगे आपका उतना बेटर व्यू आएगा। ये देखो अभी हमारा Gantt chart बन के रेडी है। Gantt chart के हेल्प से मतलब आप इजीली अपना प्रोजेक्ट का वर्क स्टेटस ट्रैक कर पाओगे कि कब स्टार्ट होना था, कब तक चलेगा, कितना दिन। तो आप इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने ऑफिस में लगा सकते हो। चलो ये तो मैंने बना दिया, आपको अगर यही टेम्पलेट चाहिए तो यार तुम तो कमेंट कर देना कि send me this Gantt chart link, आ, मैं भेज दूंगा। या फिर मैं अगर यूट्यूब पे ना रिप्लाई कर पाऊँ तो आप इंस्टाग्राम पे जाना, वहाँ पे Civil Engineer DK search करना, मेरा प्रोफाइल मिल जाएगा और उस पर मुझे लिख देना कि bro send me this link, भाई भेज दे, कुछ भी लिख दे जो तुम्हारा मैंने, I will send you this. उसके बाद क्या करना है, मान लो आपको ये टेम्पलेट चाहिए और उसमें एडिट करना है, राइट, कि जो मैं आपको लिंक दूंगा उसी में बनाना है। तो आप सिंपली, अभी तो अपना Gantt chart रेडी है, मैं आपको दिखाता हूँ कि सेम चीज़ पे एडिट करना हो तो कैसे कर सकते हैं। तो अभी क्या करना है, अभी हम मान लो नया टास्क मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। अभी तक देखो आप स्लैब फॉर्मवर्क तक एडेड है। अब मैं ऐड कर रहा हूँ स्लैब, स्लैब कास्टिंग, फॉर्मवर्क के बाद तो कास्टिंग ही होता है, वो लिख दिया। डेट यहाँ से एज इट इज कॉपी कर लो, पेस्ट कर दो, फिर डबल क्लिक करोगे तो कैलेंडर खुल जाएगा, एडिट कर सकते हो। चलो मैंने टेन से कास्टिंग स्टार्ट किया और मानता हूँ कि फिफ्टीन डेज कास्टिंग चलेगा। भाई ये कुछ भी इमेजिनरी नंबर है तो मेरे मन में जो आ रहा है ले रहा हूँ, आप देख लो अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से लेना। तो आप देखोगे तो आप देखो हमारे ग्राफ में स्लैब कास्टिंग और टेंथ अगस्त से फिफ्टीन डेज के लिए आ रहा है, ऑलरेडी आ चुका है। तो सिंपली आप यहाँ नीचे जितना ऐड करते जाओगे आ जाएगा। मान लो लगता है कि बीच में कुछ आपको डालना है जो मैंने छोड़ दिया है, तो आप यहाँ पे ऐसे सेलेक्ट करना वो रो, ऊपर डालना है तो ऊपर सेलेक्ट कर लेना, नीचे डालना है तो नीचे, वन रो एबव मैंने कर लिया। अब मान लो फॉर्मवर्क आरसीसी रेनफोर्समेंट लिख देता हूँ, फुटिंग रेनफोर्समेंट वर्क, ठीक है। अब कितना दिन लगेगा, कॉपी किया, डबल क्लिक किया, कैलेंडर चेंज कर दिया और मान लो वो करने में अपने को लगेगा पैंसठ दिन। तो देखो आ गया फुटिंग रेनफोर्समेंट वर्क आ गया ना यहाँ पे सिक्सटी फाइव डे। तो आई गेस आप सीख गए होंगे कि आप खुद से Gantt chart कैसे बना सकते हो और आपको ये सब चीज़ें आनी चाहिए, आएगी तो आप अपने जॉब पे अच्छा कर पाओगे। सब लोग को लगेगा कि काफ़ी चीज़ें आती है आपको और बहुत बड़ा टास्क नहीं था, ईजिली सीखा जा सकता है। आई गेस कुछ दस बारह मिनट के वीडियो में हमने देख लिया कि कितना जल्दी हो सकता है। हाँ, अगर आपको टाइम थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो स्पीड करके देख लो आप वन पॉइंट टू एक्स या वन पॉइंट फाइव एक्स। बाकी दोस्तों आपको ये डॉक्यूमेंट चाहिए तो आप कमेंट कर देना, सेंड मी दिस लिंक, मैं आपको ये सीट का लिंक शेयर कर दूंगा, व्यू फॉर्मेट में शेयर करूंगा, आप उसको कॉपी करके डुप्लीकेट करके एडिट कर सकते हो। आई गेस आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों और ये इन्फॉर्मेशन आपको हेल्प करेगा Gantt chart सीखने में। ऐसे ही और कंस्ट्रक्शन और Civil Engineering से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे पेज Civil Engineer DK को फॉलो कर और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे कोई भी वीडियो बनाऊं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और मेरे साथ जुड़े रहे दोस्तों, इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लेना और कुछ भी मैसेज करोगे तो मैं आपको रिस्पॉन्ड कर दूंगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।